सत्यम भाई, मुझे यार एक टिप मिली है कि pink sheet stock में 2-3 गुना मुनाफा हो जाता है।
Pink sheet stocks?
हाँ भाई।
भाई ये कहाँ से टिप मिल रही है तुम्हें? इंस्टाग्राम चला रहे हो क्या आजकल?
हाँ भाई, इंस्टाग्राम तो ही चला रहा हूँ भाई।
अरे यार तुम सुमित इंस्टाग्राम पे कभी भी किसी से इन्वेस्टमेंट एडवाइस नहीं लेते हैं। ये सेबी इतनी वार्निंग दे चुका है, तुम्हें भी पता है कि इंस्टाग्राम पे जो भी चीज़ आती है उनमें बहुत स्कैम्स हो सकते हैं, तो इंस्टाग्राम पे ये सब मत लिया कर भाई एडवाइस.
यार ये सब छोड़ो भाई, ये बताओ कि pink sheet stock होता क्या है तब?
Pink sheet stocks basically ऐसे stocks होते हैं, ऐसी कंपनीज होती हैं जो एनएसई बीएसई में लिस्टेड नहीं होती हैं। जैसे जब भी कोई कंपनी एनएसई बीएसई में लिस्ट होती है तो सेबी, एक्सचेंजेस जो हैं हमारे, ये सब एक स्क्रूटनी करते हैं, थॉरो चेकिंग करते हैं उस कंपनी के बारे में क्या है क्या नहीं है। तो ये जो कंपनीज होती हैं pink sheet वाली, ये उस स्क्रूटनी में पास नहीं कर पाएंगी या फेल हो जाएंगी, जो भी रीज़न है, तो वो एनएसई बीएसई पे लिस्टेड नहीं होती।
अच्छा,
इसीलिए गवर्नमेंट या सेबी उन्हें उनके इन्वेस्टमेंट को उतना रेगुलेट भी नहीं कर पाता, देख भी नहीं पाता, इसलिए इनमें इन्वेस्टमेंट बहुत रिस्की होता है, इन्हें नहीं करना चाहिए, अवॉइड करना चाहिए हमारे जैसे इन्वेस्टर्स को।
तो सत्यम भाई यार एक तरह से तो फ्रॉड है ये तो।
फ्रॉड नहीं है, मतलब pink sheet में ट्रेडिंग इंडिया में इलीगल नहीं कही जाती, लेकिन ये रिस्की बहुत ज़्यादा है क्योंकि ये कंपनीज एनएसई बीएसई पे तो लिस्टेड है नहीं, तुम्हें इनके बारे में पता नहीं है। ये इनमें ओवर the counter trading होती है, मतलब कोई इन्वेस्टर गया और उसने पैसे दिए और उसके कुछ stock ओनर से बाई कर लिए, ऐसा होता है। डॉक्यूमेंट मिलेगा, ये सब होता है, लेकिन इनमें इनको कोई रेगुलेट तो करता नहीं, तो इनके stock के प्राइसेस कैसे बढ़ेंगे क्या घटेंगे इसके बारे में बहुत रिस्क होता है, बहुत फ्लक्चुएशंस आ सकती हैं। तो तुम्हारे मेरे जैसे जो इन्वेस्टर्स हैं उन्हें अवॉइड करना चाहिए pink sheet में ट्रेडिंग के लिए।
तो ये सब छोड़ो भाई सत्यम भाई, ये बताओ अगर pink sheet stock में अगर ट्रेडिंग नहीं करूँगा तो कहाँ करूँगा?
उन कंपनीज में करो जो एनएसई बीएसई में लिस्टेड है, उनमें करो, उनमें अच्छे अच्छे stocks ढूंढो, उनमें अच्छी अच्छी रिसर्च करो और शेयर्स ढूंढो, उनमें इन्वेस्ट करो। तो हमें इन्वेस्टमेंट के लिए रिसर्च करनी चाहिए और इन्वेस्टमेंट रिसर्च के लिए बेस्ट प्लेस इंस्टाग्राम नहीं है, रिसर्च के लिए बेस्ट प्लेस कौन सा है?
जागरण।
Jagran business.